Hello friend, welcome to my channel से J D SCIENCE CLASSES में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि हम SSC MTS और हवलदार के लिए सामान्य ज्ञान के practice set solve कर रहे हैं, तो यहाँ पर कुछ एक्सपेक्टेड प्रश्न हैं जो परीक्षा में आपको यहाँ से देखने को मिलेंगे, जो अप्रैल में होने वाली है SSC MTS और हवलदार की परीक्षा। तो अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। आइए देखते हैं, पहला प्रश्न है, कहने की पत्थर की बनी नृत्य करते हुए पुरुष की मूर्ति नटराज किस स्थान पर पाई गई थी? तो कहाँ पर पाई गई थी? तो इसका ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा हड़प्पा। देखिए ये हड़प्पा नामक स्थान पर जो है पुरुष की मूर्ति नटराज पाई गई थी। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और देखिए लोथल और रंगपुर में चावल के प्रमाण मिले हैं। कहाँ? लोथल और रंगपुर में चावल के, अ, प्रमाण मिले हैं। देखिए लोथल जो है गुजरात में स्थित है, ठीक। और देखिए मोहनजोदड़ो, देखिए मोहनजोदड़ो पाकिस्तान के सिंध प्रांत के लरकाना जिले में स्थित है। ये जो इसकी खोज की कौन की थी? रखाल दास, रखाल दास बनर्जी ने, ने की थी। कि कब की थी? 1922 ईस्वी में। यह जो है सिंधु नदी के किनारे स्थित है। मोहनजोदड़ो कहाँ है? सिंधु नदी के किनारे स्थित है। और यह जो है मृतकों के टीले के नाम से भी जाना जाता है मोहनजोदड़ो, ठीक। और देखिए जैसे रंगपुर कहाँ है? ये गुजरात के काठियावाड़ में है। रंगपुर कहाँ है? गुजरात में है। और देखिए, देखिए एक है सुरकोटदा, सुरकोटदा में कहाँ घोड़े के हड्डियों के अवशेष मिले थे, ठीक। तो इस प्रकार, ठीक। तो अगला प्रश्न देखिए, तो इसका ऑप्शन कौन हो जाएगा? सी नंबर। नेक्स्ट प्रश्न है, कहें कि गुप्त प्रशासन के संदर्भ में विधि शब्द को संदर्भित करता है। गुप्त प्रशासन के संदर्भ में विधि शब्द को संदर्भित करता है, तो कौन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? प्रशासनिक इकाई। क्या हो जाएगी? प्रशासनिक इकाई के रूप में संदर्भित करता है। अगला देखिए नेक्स्ट प्रश्न है, नेक्स्ट है कहने कि मौर्य राजवंश की अं, अंतिम शासक कौन था? जो मौर्य राजवंश का अंतिम शासक कौन था? तो ऑप्शन नंबर कौन हो जाएगा? 43 का बी नंबर हो जाएगा। कौन था? बृहद्रथ, जो मौर्य राजवंश का अंतिम शासक था। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किस राज्य को औरंगजेब ने छत्रपति शिवाजी महाराज के विरुद्ध युद्ध के लिए भेजा था? बताइए किसने? तो ऑप्शन नंबर इसका कौन हो जाएगा? डी नंबर हो जाएगा जय सिंह। ठीक, जय सिंह को औरंगजेब ने छत्रपति शिवाजी महाराज के विरुद्ध युद्ध करने के लिए भेजा था। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है, कहें कि किंग जॉर्ज तृतीय ने मद्रास में उच्चतम न्यायालय की स्थापना किस वर्ष में की कराई थी? बताइए तो कब कराई थी ये? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा 1800 ईस्वी में। 1800 ईस्वी में किंग जॉर्ज तृतीय ने मद्रास में उच्चतम न्यायालय की स्थापना कराई थी। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, देखिए कह रहे हैं कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में महिला साक्षरता का प्रतिशत लगभग था, कितना था भाई? तो कितना था? ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा पैंसठ दशमलव चार छः प्रतिशत। तो ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी सिंधु नदी की सहायक नदी देखिए नहीं है? सिंधु नदी की सहायक नदी नहीं, कौन सी नहीं है? तो कौन सी नहीं है? देखिए सी नंबर हो जाएगी गोमती। देखिए ये ब्यास है, चिनाव है, रावी जो है सिंधु नदी की सहायक नदियाँ हैं, लेकिन गोमती नहीं है। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा देश कौन सा है? देखिए इसमें आपसे पूछा है छठा, छठा कौन, कौन सा है? तो कौन सा है? ऑप्शन नंबर डी हो जाए हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। देखिए भारत जो है सातवें नंबर पे है और रूस जो है, रूस जो है आपका पहले नंबर पे है। ठीक, तो यहाँ पे छठा नंबर पे ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा।
अगला नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी आग्नेय शैल नहीं? देखिए आग्नेय शैल नहीं, नहीं है, तो कौन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा डोलोमाइट्स। डोलोमाइट जो है आग्नेय शैल नहीं है। देखिए ग्रेनाइट है, डियोराइट है और बेसाल्ट है, ये जो है अग्ने आग्नेय शैल हैं और जो डोलोमाइट जो है आग्नेय शैल नहीं है। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है, नेक्स्ट करें मणिपुर, मणिपुरी शास्त्रीय नृत्य में प्रायः भगवान स्पेस के कथा प्रसंगों का चित्रण होता है। किसका होता है? तो ऑप्शन नंबर कौन हो जाएगा भाई इसमें? बी नंबर हो जाएगा कृष्ण के। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन स्वतंत्र भारत की पहली महिला शास्त्रीय नृत्य ज्ञान, नृत्य, नृत्यांगना थी जिन्हें राज्यसभा के सदस्य के रूप में नामित किया गया था? तो कहने की पहली जो है महिला शास्त्री कौन थी? तो बताइए कौन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा रुक्मणी देवी अरुण डेल थी। आइए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न है। देखिए नृत्य से संबंधित है, पो, पोवाड़ा नृत्य शैली का संबंध निम्नलिखित में से किस राज्य से है? किस राज्य से है? तो ये ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा महाराष्ट्र से। किससे संबंधित है? महाराष्ट्र से। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, कहें कि भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में यह वर्णित है कि संसद के पास संघ सूची में शामिल किसी भी मामले में, मामले से संबंध में कानून बनाने की विशेष शक्तियां हैं? तो कौन हो जाएगा? आर्टिकल 246, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, उन्नीस सौ इक्यानवे में केंद्र सरकार ने किसकी अध्यक्षता में, में कर सुधार समिति का गठन किया गया था? देखिए कर सुधार उन्नीस सौ इक्यानवे में केंद्र सरकार ने किसकी अध्यक्षता में कर सुधार समिति की समिति का गठन किया गया था? तो किसके? तो ऑप्शन नंबर डी नंबर हो जाएगा राजा जे चेलैया।
देखिए नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा शुद्ध घरेलू उत्पाद की अवधारणा का सबसे अच्छा निरूपण करता है? बताइए। तो कौन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर इसका कौन सा हो जाएगा? सी नंबर हो जाएगा, जीडीपी माइनस मूल्य ह्रास। नेक्स्ट प्रश्न है, करें अर्थशास्त्र के संदर्भ में ई E P F E P F में पी का अर्थ क्या है? पी का अर्थ क्या है? तो कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा, प्रोविडेंट। पी का अर्थ क्या है? प्रोविडेंट। क्या हो जाएगा? प्रोविडेंट। इसका देखिए ईपीएफ का फुल फॉर्म क्या है? एम्प्लॉयज प्रोविडेंट फंड। ठीक, तो ऑप्शन नंबर इसका कौन हो जाएगा? बी नंबर। ठीक, अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न, ध्वनि के वेग एवं परम ताप में संबंध है। तो ध्वनि के वेग एवं परम ताप में संबंध है, कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी नंबर हो जाएगा, V directly proportional under root T. Next प्रश्न है, zinc sulphate, zinc sulphate heptahydrate को आमतौर पर के नाम से जाना जाता है। तो इसको सेकंड नाम से जाना जाता है, किस कौन सा ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा, श्वेत तूतिया। श्वेत तूतिया के नाम से इसे जाना जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, अरे कि निम्नलिखित में से कौन सा अंग ग्लूकोज को ग्लाइकोजन भंडारण के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला एक जटिल कार्बोहाइड्रेट और अमीनो अम्ल को प्रोटीन में परिवर्तित करता है? कौन? तो ये कौन करता है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यकृत।
नेक्स्ट प्रश्न है, देखिए, पाचन तंत्र के चरणों का निम्नलिखित में से कौन सा अनुक्रम सही है? देखिए इसका अनुक्रम में आपको लगाना है, तो ऑप्शन नंबर इसका किसका कौन हो जाएगा? डी नंबर हो जाएगा, अंतर्ग्रहण, पाचन, अवशोषण और उत्सर्जन। अगला है, हुंग, हंगुल कश्मीरी बारहसिंगा किस वन्यजीव अभया-, अभ्यारण्य राष्ट्रीय उद्यान में पाए जाते हैं? किस? तो ऑप्शन नंबर इसका कौन हो जाएगा? ए नंबर हो जाएगा, दाचीगम अभ्यारण्य में। ये कहाँ है? यह जम्मू और कश्मीर राज्य के श्रीनगर में स्थित है दाचीगम अभ्यारण्य। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है, आई मी माइंस कौन से अंतर्राष्ट्रीय संगीतकार की आत्मकथा है? तो आई मी माइन आत्मकथा किसकी है? ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी नंबर इसका हो जाएगा जॉर्ज हैरिसन का। जॉर्ज हैरिसन का ये आई मी माइन आत्मकथा है। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है, टोक्यो पैरालंपिक 2022 का केंद्रीय विषय सेंट्रल थीम क्या था? क्या था भाई? ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा, भावनाओं से एकता, मतलब united by emotion. Option number C हो जाएगा। देखिए इसका शुभांकर क्या था? सो माइटी। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है, कह तुमड़ी के शब्द काव्य संग्रह हेतु किसे हिंदी का साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 दिया गया है? किसे दिया गया है? तो कैसे दिया गया था? ऑप्शन नंबर सी इसका हो जाएगा बद्री नारायण को। किसको दिया गया है? बद्री नारायण को। देखिए नेक्स्ट प्रश्न, आखिरी प्रश्न है, कहें कि 15 से 16 नवंबर 2022 को सत्रहवीं जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुई थी? तो ये कहाँ हुई थी? ये बाली में हुई थी। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बाली। बाली कहाँ ये? इंडोनेशिया में। तो इंडोनेशिया में जो है 15 से 16 नवंबर 2022 को सत्रहवीं जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन हुआ था। तो ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा बाली इंडोनेशिया में। तो इस प्रकार आपके 25 प्रश्न हो जाते हैं। तो आशा करता हूँ ये प्रश्न आपको पसंद आए हैं। अगर पसंद आए हैं तो शेयर एंड सब्सक्राइब शेयर कर दीजिएगा और लाइक कर दीजिएगा। और अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।